हेलो बच्चों, तो अभी हम question number six exercise 3.1 chapter 3 data handling को सॉल्व करेंगे। तो शुरू करते हैं। इसको थोड़ा फिलहाल अलाइन कर लेते हैं। वेरी गुड। तो अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है, ठीक है। क्वेश्चन है the marks out of hundred obtained by a group of student in a science test. एक साइंस टेस्ट हुआ जिसमें हंड्रेड MARKS से बच्चों ने इतने MARKS सिक्योर किए, इंडिविजुअल बच्चों ने इतने MARKS सिक्योर किए। तो पहले आपको एक बॉक्स बना देना है, ठीक है। बॉक्स में आपको जितने स्टूडेंट्स है उतने बॉक्स बना के उसमें आपका MARKS को लिखना है, ठीक है। तो अभी लिखते हैं, पहले जो हाईएस्ट MARKS है वहाँ से शुरू करते हैं। तो हाईएस्ट MARKS कौन सा है? 95, ओके 95 ये हो गया। उसके बाद 90 है, इसको आपको बॉक्स के अंदर लिखना है। फिर 85 है, फिर 81 है, 85 दो बार है, ठीक है, 85 दो बार है, फिर 81 है, फिर आगे आपका 76 है, 76 ऐसे लिख सकते हैं, फिर 75 है, फिर 75, फिर 56, 56, 48 और 39। तो ये आपका 10 स्टूडेंट का साइंस का MARKS है। तो अभी पूछ क्या रहा है पहले आप देख लेते हैं। Highest and the lowest marks obtained by the student. तो highest marks obtained by the student is 95 and the lowest mark is 39। तो पहले का ANSWER हो गया। सेकंड का अभी करते हैं। सेकंड क्या पूछा है? Range of the marks obtained. Range क्या है, कहाँ से कहाँ तक रखा है? रेंज इज द 39 से 95 तक। तो range is the 39 to 39 to 95। Okay, second का ANSWER हो गया। अभी थर्ड का ANSWER करते हैं। Mean marks obtained by the group. Mean marks, mean marks के लिए आपको पहले ही बता दिया है, सारे MARKS को आप प्लस कर दीजिए, जितने भी MARKS है सारे को प्लस कर दीजिए। तो प्लस करेंगे तो मैंने पहले ही कर लिया था, तो ये निकलेगा आपका three sorry seven thirty. Total students कितने हैं? 10 है। 10 स्टूडेंट ने टोटल मिला के सेवन थर्टी MARKS रखा, तो उनका मीन MARKS हो जाएगा 73। तरीका आपको पता है, 10 जैसे जीरो वाले में करने से एक जीरो इधर कटा तो डेसिमल पॉइंट अंदर, ठीक है। तो 37 MARKS ऑब्टेन किया, जो मीन MARKS है 10 स्टूडेंट्स का मीन MARKS है आपका कितना? 73 ओके तो अभी नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तब तक इस वीडियो को शेयर लाइक करना मत भूलिए और इस चैनल के बारे में अपने दोस्तों को बताइए। Okay thank you.